बाएथलॉन, क्रॉस कंट्री स्कीइंग और राइफल शूटिंग का शानदार कॉम्बिनेशन। डेढ़ सौ साल पुराने इस खेल की शुरुआत नॉर्वे की सेना ने की और 1960 में इसे ओलंपिक खेलों में शामिल किया गया। लेकिन इसमें सिर्फ दमखम की ही नहीं, तकनीक की भी ज़रूरत पड़ती है।
स्की करते वक्त दिल 200 बार धड़कता है और फिर निशानेबाजी करते वक्त दिल को शांत करने की जरूरत होती है। बायथलॉन का यही मजा है। वर्ल्ड चैंपियन आर्न फाइफर हर ओलंपिक खिलाड़ी की तरह विज्ञान का सहारा लेते हैं। खेल विज्ञानी डिर्क जीबर्ट ने लाइप्जिग विश्वविद्यालय में दुनिया का सबसे व्यापक एनालिसिस सिस्टम बनाया है। लेकिन वैज्ञानिक के टेस्ट से पहले बायथलॉन खिलाड़ी फेलिक्स होफर को थोड़ी मेहनत करनी होगी।
Hier kommt es darauf an, dass der Athlet eine Vorbelastung äh, vorbereitet, äh, ähnlich dem Wettkampfschießen und dann mit dieser Vorbelastung an den Schießmessplatz geht.
यहाँ ज़रूरी है कि पहले खिलाड़ी को बहुत अच्छी तरह से थकाया जाए, बिल्कुल जैसे प्रतियोगिता में होता है। फिर इस थकान के साथ वह निशानेबाजी की टेस्टिंग के लिए आता है।
कई राउंड फायर करने के बाद निशाने पर गोली लगाना मुश्किल हो रहा है। हाथ और पैर कांपने लगते हैं।
Hier können wir die verschiedenen Kräfte, die an der Wehr gemessen werden, diagnostizieren, die Abzugskraft am Abzugshahn, äh, den Druck an der Schaftkappe und Wegeveränderungen an der Laufmündung.
हम यहाँ अलग-अलग दबावों को माप सकते हैं, जैसे कि ट्रिगर पर पड़ने वाला दबाव, बंदूक के पिछले हिस्से पर दबाव। हम ये भी माप सकते हैं कि गोली बंदूक के अंदर कैसे रास्ता बदलती है।
Das können wir hier im Online-Verfahren messen und natürlich dem Sportler direkt ein Feedback geben.
हम इसे ऑनलाइन देख सकते हैं और खिलाड़ी को तुरंत बता सकते हैं।
खिलाड़ी बंदूक के पिछले हिस्से और ट्रिगर पर कितना दबाव डालता है, इससे बंदूक का हिलना तय होता है, क्योंकि बंदूक के हिलने से ही गोली भी निकलती है। बंदूक को बिल्कुल स्थिर रखना नामुमकिन है, इसलिए जीबर्ट इन दबावों को मापकर इन्हें बंदूक के हिलने के साथ जोड़ते हैं।
Das wäre der erste Schuss. Der ist gar nicht so schlecht, obwohl auch hier auffällig von oben reingegangen wird.
यह पहला निशाना था जो कतई बुरा नहीं था, लेकिन गोली यहाँ ऊपर से आई।
Aber die Feinvisierphase ist eigentlich gar nicht schlecht und auf den Treffer passt das ganz gut.
देखा जाए तो इसका रास्ता भी ठीक रहा और निशाने पर यह अच्छा बैठा है।
Der zweite Schuss,
दूसरी गोली तो निशाने के बाहर थी, इसके बारे में ज्यादा कहने की जरूरत नहीं।
das war nichts. Ja, braucht man nicht groß zu kommentieren hier von außen aus der Reaktion mit rein.
बाहर से रिएक्शन अंदर को आया, इसमें निशाना सही तरह से नहीं लगाया गया।
Das ist also keine Feinvisierphase.
लेकिन खड़े निशानेबाज के पैर कितने स्थिर हैं? जीबर्ट इसे भी नापते हैं और ये भी बताते हैं कि खिलाड़ी को अपने पैर, अपने हाथ और अपना शरीर किस एंगल में रखना चाहिए। यहाँ भी खिलाड़ी को सही तरह से खड़े होना सीखना है। जीबर्ट सालों से अपने उपकरण पर काम कर रहे हैं। अब वो खुद भी ये देख के हैरान होते हैं कि पूरा सिस्टम कितना जटिल है।
In einschlägiger Fachliteratur findet man einzelne Hinweise, wie das Schießen zu realisieren ist, aber dass doch so viele Einzelheiten, Feinheiten, technische Parameter dazugehören, um im Moment der Schussabgabe wirklich auch das Ergebnis, den Treffer zu realisieren, das ist eine große Erkenntnis für mich.
बंदूकों के तकनीकी साहित्य में इसे चलाने की जानकारी भी मिल जाएगी, लेकिन इसमें इतनी सारी जानकारी है, महीन बातें और तकनीकी तथ्य हैं, और गोली चलाते समय ही नतीजे के बारे में सोचना, सही निशाने पर गोली चलाना, ये मेरे लिए बड़ी जानकारी है।
विज्ञान की मदद से भी बंदूक की गोली हमेशा निशाने पर नहीं लगेगी, लेकिन खिलाड़ी को जानकारी का फायदा मिल सकता है।
Man fühlt sich dann auch beim Schießen sicher, zum Beispiel bei den Wettkämpfen.
गोली चलाते वक्त आपका आत्मविश्वास ज़्यादा रहता है। जब आप प्रतियोगिता में हिस्सा लेते हैं तो आपको खुद के बारे में पता होता है कि आप सही कर रहे हैं।
Wenn man dann zum Wettkampf hingeht, dann weiß man genau von sich selber, dass man das auch richtig macht und es auch mit dem Messplatz bestätigt bekommt.
नापने वाला ये उपकरण ये साबित कर देता है।
एक खिलाड़ी की बाएथलॉन में सफलता तो असल मुकाबले के दौरान ही तय होती है, लेकिन हो सकता है कि विज्ञान की मदद से खिलाड़ियों का प्रदर्शन बेहतर हो सके।